बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और कुछ राय देने के लिए हमारे दर्शकों के लिए। अब बातचीत करेंगे हम लोग dhruv shringi जी से। और yatra online तीसरी तिमाही में कंपनी घाटे से मुनाफे में आई है। 5.61 करोड़ के घाटे के सामने 1 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया इन्होंने। मार्जिन 2.7 से बढ़कर 3.3% पर है और एबिटा में भी 50% का उछाल आया है। तो नतीजों पर और साथ ही यहाँ से आगे टूर एंड ट्रेवल वाला बिजनेस, कॉरपोरेट ट्रेवल वाला बिजनेस कैसा रह सकता है, इस पर बातचीत करेंगे। कंपनी के CEO और whole time director Dhruv Shringi ji हमारे साथ जुड़ गए हैं। ध्रुव, बहुत बहुत स्वागत है आपका CNBC Awaaz पर। हम लोग जी नतीजे और इन पे मिक्स बात करते रहेंगे, आउटलुक पे और ट्रेंड पे, इंडस्ट्री पे।
धन्यवाद।
तो पहले थोड़ा नतीजे बताइए। प्रॉफिट में तो आ गई कंपनी, काफ़ी बढ़िया रहा, कई क्वार्टर से घाटा, लेकिन अभी भी ईयर क्लोज करेंगे आप बढ़िया प्रॉफिट के साथ क्या?
हाँ जी, हमारी एक्सपेक्टेशन तो यही है कि प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव होती जाएगी जैसे जैसे स्केल बढ़ता जा रहा है। हमने पिछले साल में काफ़ी अच्छी रिकवरी देखी है कोविड से बाहर आते हुए, और ये रिकवरी का अब ट्रेंड ऐसे ही लग रहा है कि इम्प्रूव ही होती रहेगी। मार्केट में डिमांड काफ़ी स्ट्रांग है ट्रैवल और टूरिज्म के लिए, चाहे वो बिजनेस ट्रैवल हो या लेजर ट्रैवल हो। और अब तो हम ये भी देख रहे हैं कि अयोध्या के बाद रिलीजियस ट्रैवल में भी काफ़ी और तेज़ी आ रही है। सो ओवरऑल लग रहा है कि ये जो तेज़ी है, इंडस्ट्री मोमेंटम जो है, ये कैरी फॉरवर्ड होता रहेगा और उसके बेसिस पे स्केल के साथ साथ प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव होती जाएगी।
ओके, तो ये जो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही, इंप्रूवमेंट होता हुआ दिख रहा है और आप कह रहे हैं कि इसमें अयोध्या के बाद से और मूवमेंट बन रहा है, इंडस्ट्री वाइड भी ये देख रहे हैं ये कुछ कुछ पॉकेट में कि कुछ जगहों पे तेज़ी है, जैसे कॉरपोरेट ट्रेवल का मुझे अलग से बताइए, फिर ये जो घूमने फिरने वाले लोग, इसका क्या चल रहा है?
कॉर्पोरेट ट्रैवल में हम काफ़ी हद तक तेज़ी देख रहे हैं और तेज़ी के अलावा कॉर्पोरेट ट्रैवल में ये भी हो रहा है कि नए नए कस्टमर्स technology इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं। अभी अगर आप देखें पिछले 10 साल में, जैसे कॉर्पोरेट ट्रैवल ज़्यादातर ऑफलाइन ही हुआ करता था। आपके ऑफिस में कोई इम्प्लांट बैठा हुआ है, आप उस इम्प्लांट के पास जा रहे हैं या आप किसी को फोन या ईमेल पे कर रहे हैं। सेल्फ बुकिंग की जो आदत है वो काफ़ी कम थी कॉर्पोरेट ट्रैवल में। पर कोविड के बाद जैसे जैसे ज़्यादा कंपनीज हाइब्रिड मोड में काम कर रही हैं, लोग रोज ऑफिस नहीं आ रहे हैं, technology की अडॉप्शन काफ़ी हद तक इम्प्रूव हुई है। और उस technology अडॉप्शन की वजह से और कंपनीज technology अडॉप्ट करना चाहती हैं, हम मार्केट लीडर हैं उस फील्ड में, तो उसकी वजह से हमारे पास काफ़ी और नए कस्टमर्स आ रहे हैं। अगर आप पिछला क्वार्टर ही देखें तो 26 नए बड़े कस्टमर्स हमने साइन किए, जिनका एनुअल बिलिंग जो है वो करीब 220 करोड़ के करीब है। तो उस हिसाब से काफ़ी मोमेंटम है technology अडॉप्शन के लिए भी कॉर्पोरेट ट्रैवल साइड पे।
तो अभी B2B और B2C यानी कॉर्पोरेट और रिटेल वाले में आपका क्या मिक्स है?
सी, हमारा मिक्स अभी भी रिटेल थोड़ा ज़्यादा है, रिटेल करीबन 60% के करीब है और 40% जो है वो B2B है।
ज़्यादा फायदा किसमें, B2B में कि B2C में?
B2B में प्रॉफिट मार्जिन B2B की जो है वो ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे एक बार कैप्टिव कस्टमर है, आपने एक बार कस्टमर के यहाँ technology सोल्यूशन इंप्लीमेंट किया तो फिर वो सोल्यूशन कस्टमर के पास काफ़ी सालों तक रहता है, 4, 5, 7 साल तक चलता है। तो वहाँ लाइफ टाइम वैल्यू कस्टमर की जो है वो काफ़ी अच्छी है। B2C का अलग नज़रिया है। B2C में आप हमेशा आप ऑनलाइन मार्केटिंग कर रहे हैं, आप ब्रांड बिल्डिंग कर रहे हैं, तो आप कस्टमर एक्विजिशन जो है वहाँ वो ज़्यादा डायनामिक है।
तो सर फिर ये B2B वाला जो एक्विजिशन आप लोग करते हैं, इसको समझाइए, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या बनती है, प्लस इसके लिए क्या एफर्ट आप कर रहे हैं?
जी, यहाँ पे टिपिकली जो एफर्ट होगा वो एक इनसाइड सेल्स टीम है, जो सेल्स टीम जाएगी, कस्टमर्स को पिच करेगी, नए कस्टमर्स टिपिकली RFP process लाएंगे कुछ सालों में एक बार, तो उसमें हम लोग पार्टिसिपेट करेंगे और वहां से फिर कस्टमर्स टेक्निकल इवैल्यूएशन करते हैं। टेक कस्टमर्स वहां से प्रोडक्ट के फीचर्स देखेंगे, आपकी प्राइसिंग देखेंगे, आपका सिस्टम उनके प्लेटफॉर्म्स के अंदर, उनके ERP के अंदर, उनके HRMS system के अंदर कितना बढ़िया इंटीग्रेट हो सकता है वो देखेंगे और उसके बेसिस पे फिर कस्टमर्स फाइनली डिसाइड करते हैं। तो ये एक थोड़ा लेंथी प्रोसेस है, पर इसमें जैसे मैंने कहा एक बार आप कस्टमर के अंदर आप इम्प्लीमेंट करते हैं तो फिर आप सालों साल के लिए वहां आपका सोल्यूशन डिप्लॉयड रहता है।
तो इसकी कॉस्ट भी ज़्यादा होती होगी?
इसकी कॉस्ट देखिए, अगर मैं पर यूनिट कॉस्ट देखूं, क्योंकि यहाँ पे आपकी कॉस्ट लग रही है लोगों की कॉस्ट, राइट, और लोगों के टाइम की कॉस्ट, तो ऑन रिलेटिव बेसिस की अगर 5 साल का एक कॉन्ट्रैक्ट है, रिलेटिव बेसिस पे कॉस्ट काफी कम रहेगी। अगर मैं B2C देखता हूँ, B2C में एक अलग चीज है, वहां पे आप हर कस्टमर के लिए या तो आप गूगल के साथ कुछ कर रहे हैं या आप इंस्टाग्राम के साथ कर रहे हैं या फेसबुक के साथ कर रहे हैं, तो वहां आपकी एक रेकरिंग मार्केटिंग कॉस्ट जुड़ी हुई है।
जी, तो ध्रुव आपका जो कि फोकस B2B की तरफ ज़्यादा रहेगा, अच्छा मार्जिन है, लेकिन क्या इसमें ऐसा रिस्क होता है कि चूंकि एक कॉर्पोरेट के साथ है, कॉर्पोरेट का अपना क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा नहीं है, उसने कहा चलो अगले 6 महीने सारे ट्रेवल बंद, तो चूंकि वो क्लाइंट है आपका बल्क, तो वो एक रिस्क इम्बेडेड है इसके साथ। रिटेल में तो क्या है कि एक एक आदमी में ये फैसला होगा।
नहीं, बिल्कुल आपका सही सवाल है। और कई बार ऐसे होता है, जैसे IT services sector है, उसमें हमारे बड़े कस्टमर्स हैं, TCS है, HCL है, टेकएम है और कुछ और नेक्स्ट लेवल भी IT services हैं, तो <clears throat> उस हिसाब से कभी होगा। पर अगर आप देखें हमारा पूरा पोर्टफोलियो 800 से ऊपर कस्टमर्स हैं और बड़े कस्टमर्स हैं, उसकी वजह से there is अच्छी खासी डाइवर्सिफिकेशन। चाहे आपने जो रिस्क बताया वो रिस्क है, बट वो क्योंकि हमारे पास एक डाइवर्सिफाइड कस्टमर बेस है और काफी बड़ा कस्टमर बेस है, कोई एक सेक्टर ऐसे नहीं है जिसका डिस्प्रोपोर्शनेट इम्पैक्ट होगा।
ओके, अच्छा सर, एक सिंपल क्वेश्चन है कि जो इंडिविजुअल यानी B2C और B2B की यूनिट टिकट जो आदमी ट्रेवल के लिए खरीदता है, उसमें प्राइस में बहुत फर्क होता है, सेम होता है?
उसमें काफी फर्क पड़ेगा क्योंकि दो रीजन है।
हाँ,
कॉर्पोरेट ट्रैवलर जो है वो काफी लास्ट मिनट पे बुक करता है, एक B2C traveller जो है वो 15 से 30 दिन पहले बुक करता है। कॉर्पोरेट ट्रैवल की एवरेज बुकिंग विंडो अगर आप देखें तो वो 2 से 4 दिन पहले है, तो उसकी वजह से एवरेज टिकट प्राइसेस हाई रहती हैं। प्लस कॉर्पोरेट ट्रैवलर्स टिपिकली जो बुक करेंगे टिकट वो फ्लेक्सिबल टिकट बुक करेंगे, जिसमें ज़्यादा कैंसिलेशन चार्जेस ना लगें, जिसपे उनको सीट, मील, बैगेज ये सारी चीज़ें बंडल्ड मिले, तो उसकी वजह से जो एवरेज टिकट प्राइस है कॉर्पोरेट पे वो ऑलमोस्ट 1.5 गुना ज़्यादा होगा B2C से।
इसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन भी ज़्यादा बनता होगा B2B वाले में, इसीलिए चूंकि लास्ट मिनट में कर रहे हैं ये लोग।
जी।
वैसे आजकल सर कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं एक महीने पहले भी करता तब भी मेरे को उतना ही महंगा दिखता है <laughs> वो बाद में करो।
नहीं, अभी नए टिकट प्राइस अब अगर
<laughs> B2C में तो <laughs> बहुत डिफरेंस नहीं आता, वो टिकट लगता रहे तो उतना ही है चाहे जब करो। <laughs> ये इवन होली होली का भी करने जाओ तो पहले से ही उतना ही है जितना आप सोच के चल रहे हो। इंटरेस्टिंग।
आज की डेट में इंडिया में यही एडवांटेज है कि डिमांड काफी स्ट्रांग है, ट्रैवल डिमांड, तो इस वजह से प्राइसिंग जो है चाहे आप थोड़े दिन पहले भी करेंगे इतना ज्यादा फर्क नहीं आ रहा है, क्योंकि एयरलाइंस को भी पता है कि प्लेन फुल जाएगा closer to departure date.
हाँ, Okay, तो फिर मैं आपसे गाइडेंस ले सकता हूँ कि इस साल या अगले साल के लिए मार्जिन क्या आप एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं?
सी, हमारी ये एक्सपेक्टेशन है, और मैं आपको एक साल की गाइडेंस देने की बजाय मैं 3 साल का अगर मैं आपको बताऊं नजरिया, हमारा नजरिया ये है कि अगले 3 साल बिजनेस जो है कम से कम 25% के कैगर पे ग्रो करेगा, और मार्जिन्स की जो ग्रोथ है, अगर मैं मार्जिन देख के चलूँ, और ये एबिटा के मार्जिन की बात कर रहे हैं, आज की डेट में हमारी एडजस्टेड एबिटा मार्जिन करीबन 10% के है, और हमारी एक्सपेक्टेशन है कि वो एबिटा मार्जिन जो है 3 साल के अंदर 20 के आसपास पहुंचनी चाहिए। तो काफी, क्योंकि बिजनेस मॉडल इतना स्केलेबल है कि जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ती जा रही है, इंक्रीमेंटल कॉस्ट जो है वो काफी लोअर रेट पे ऐड होती है, क्योंकि technology सोल्यूशन डिप्लॉयड है, कस्टमर वही सोल्यूशन यूज कर रहे हैं, तो इसलिए हमें और इंक्रीमेंटल एक्सपेंडिचर कम करना पड़ता है।
ओके, अच्छा, B2C में आप होटल भी बुक करते हैं ना सर, वहाँ किस तरह के मार्जिन आप कमांड करते हैं, क्योंकि उसमें तो एक थर्ड पार्टी भी इंक्लूडेड है।
जी हाँ जी, सो होटल्स में मार्जिन जो है, क्योंकि सप्लायर फ्रैगमेंटेशन ज़्यादा है एयर से, अगर आप एयर साइड पे देखें इंडिया में तो आज की डेट में 2 मेन एयरलाइन रहे हैं और 2 दूसरी एयरलाइंस हैं, तो काफ़ी सप्लायर कंसंट्रेशन है, तो वहाँ पे मार्जिन रिलेटिवली लो हैं। बट होटल में क्योंकि हज़ारों छोड़िए लाखों होटल्स हैं, तो उसकी वजह से उस फ्रैगमेंटेशन से मार्जिन बेटर हैं। हमारा नज़रिया ये है कि होटल्स जो हैं, हम अभी उस स्केल पे नहीं हैं जहाँ होटल्स फुली प्रॉफिटेबल हैं। हम ये चाहते हैं कि हम होटल्स को थोड़ा और ग्रो करें, थोड़ा और स्केल करें, ताकि स्केल के एडवांटेज के साथ प्रॉफिटेबिलिटी और इम्प्रूव होगी।
तो अगर मैं अगले 2-3 साल का देखता हूं तो 2-3 साल का फोकस और एफर्ट जो है वो बिजनेस ट्रैवल को ज्यादा स्केल अप करने में है, वहां पे ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स में technology डिप्लॉय करने में है और उसके साथ साथ होटल्स को ग्रेजुअली ग्रो करने में है।
सर, एक छोटा सा फाइनल सवाल है मेरा। कंपनी के बारे में मैंने बात कर ली स्पेसिफिकली, लेकिन जो भारत में ना अभी एक नया फैशन टूर एंड ट्रेवल का बढ़ रहा है और ये इसके आप लोग प्लेयर हैं, क्या ये एक राइजिंग ट्रेंड में है अगले 4, 5, 6 साल के विजुअलाइजेशन के ऐसे? क्योंकि होटल इंडस्ट्री में भी बहुत कैपेसिटी एडिशंस हो रहे हैं, आप लोग भी देख रहे हैं, और एयरपोर्ट्स में फ्लाइट्स कैंसिल हो रही हैं। क्या ट्रेंड देख रहे हैं आप नेक्स्ट 5-10 ईयर्स के लिए?
ट्रेंड्स देखो कैपेसिटी का और डिमांड का। डिमांड क्योंकि इंडिया में डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती जा रही है, आप किसी एक डेवलप्ड नेशन में अगर देखेंगे तो वहां पे आप देखेंगे, अगर चाइना का भी आप एग्जांपल देख लीजिए, tourism to GDP ratio almost 12% है, इंडिया करीबन 7% है। तो हमारे यहाँ बहुत अपसाइड है, क्योंकि होता क्या है कि एक बार मानिए आपकी एक इनकम एक पर्टिकुलर लेवल से ऊपर बढ़ जाती है और आपने जो टीवी लेना था ले लिया, आपने जो फ्रिज लेना था ले लिया, आपने जो गाड़ी लेनी थी ले ली, उसके बाद आप जीवन के एक्सपीरियंसेस पे पैसा खर्चते हैं और ट्रैवल सब में एक प्राइमरी एक्सपीरियंस है जो लोग करना चाहते हैं। तो इसलिए ट्रैवल और टूरिज्म एज अ सेक्टर जो है काफी सालों तक ग्रो करेगा। अभी तो इंडिया की ग्रोथ स्टोरी जस्ट शुरू हुई है कंजम्पशन की।
ये अभी तो पिक्चर शुरू हुई है, अभी तो इंटरवल भी नहीं आया। बहुत बहुत शुक्रिया ध्रुव शर्मा साहब जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए और ये इनसाइट शेयर करने के लिए। yatra online profit में आ गई है और काफ़ी पॉजिटिव है आगे को। छोटा सा एक ब्रेक, ब्रेक के बाद मार्केट अपडेट।